अयोध्या में नया एयरपोर्ट बनकर तैयार है और खास बात यह है कि अयोध्या के एयरपोर्ट का नया नाम रखा गया है। Ayodhya Airport श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हो गया है, यानी अब महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम के नाम से जाना जाएगा। इससे पहले 27 दिसंबर को अयोध्या के रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या धाम किया गया था और अब कल देश के प्रधानमंत्री अयोध्या के नए एयरपोर्ट का उद्घाटन करने वाले हैं। उद्घाटन वाले दिन ही पहला विमान Ayodhya Airport पर लैंड करेगा। देखिए Ayodhya Airport से हमारे संवाददाता अभिषेक कुमार की रिपोर्ट।
जो पीछे मेरे आप देख रहे हैं ये मुख्य द्वार होगा इस एयरपोर्ट का, जिसका नया नाम महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रखा जाएगा। गहरा कोहरा है इसलिए काफी दूर तक दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन अब ये एयरपोर्ट नए नाम से जाना जाएगा और नया नाम महर्षि वाल्मीकि के नाम पे होगा। श्री राम एयरपोर्ट का नाम अब जो रखा गया था, जो पूरी तरीके से जिसका ऐलान हो चुका था, लेकिन अब इस नाम में बदलाव हो रहा है और इसके पीछे की बड़ी वजह है कि बिना वाल्मीकि के राम पूरे नहीं होते और बिना वाल्मीकि के और राम के सियासत भी पूरी नहीं होती। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ कुमार अभिषेक।
अयोध्या का श्रीराम एयरपोर्ट अपने आप में इतना खास है कि इसके जैसा दुनिया में कोई दूसरा एयरपोर्ट नहीं है। इस एयरपोर्ट में आपको राम मंदिर की झलक दिखाई देगी। किस तरह एयरपोर्ट के डिजाइन के हर पहलू में रामायण के दर्शन को उतारा गया है, ये जानने के लिए Good News Today ने श्रीराम एयरपोर्ट के आर्किटेक्ट से एक्सक्लूसिव बातचीत की। देखिए खास रिपोर्ट।
रामलला आने वाले हैं, तभी तो अवधपुरी स्वागत में जुटी है। एक तरफ मंदिर का काम तेजी से चल रहा है तो दूसरी ओर अयोध्या में एयरपोर्ट भी बनकर तैयार हो रहा है। श्री राम एयरपोर्ट इस महीने के आखिर तक बनकर तैयार हो जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी अयोध्या के भव्य एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। इस एयरपोर्ट के बनने से देश विदेश से रामलला के भक्त आसानी से दर्शन के लिए अयोध्या पहुंच सकेंगे। खास बात यह है कि इस एयरपोर्ट पर कदम रखते ही लोगों को ये एहसास हो जाएगा कि वो रामलला की नगरी में पधार चुके हैं।
वो श्री राम के जितने भी आ, उनके कैरेक्टर्स है, जितने उनके सेलिएंट फीचर्स हैं, वो हमने उभारने की कोशिश की हो की है। जैसे कि आ, जो बिल्डिंग है, जो एयरपोर्ट की टर्मिनल बिल्डिंग है, वो भी हमारी नागर शैली में है, जो कि उत्तरी भारत की एक शिल्प शैली है।
तो और इंस्पायर भी जो प्रेर-, प्रेरणा मिली है हमें, वो भी श्री राम मंदिर से हमने ली है। और उसके शिखर उसी तरह से बड़े से छोटे होते चले गए हैं। ती-, म-, टोटल सात शिखर हैं, एक बड़ा है जो बीच में आएगा और फिर छह, तीन आगे तीन पीछे। तो वो एक झलक आपको श्री राम के चरित्र, उनके जीवन दर्शन और उनकी, अ, अ, जो मर्यादा पुरुषोत्तम जो उन्हें कहा जाता है, वो अलग-अलग विभिन्न हिस्सों में एयरपोर्ट के आपको बार-बार झलक मिलेगी।
न केवल एयरपोर्ट का निर्माण मंदिर की तरह नागर शैली में किया गया है, बल्कि पूरे प्रांगण में कई जगहों पर रामकथा से प्रेरित मूर्तियों और पेंटिंग्स के माध्यम से रामचरित को साकार कर दिया गया है।
जैसे ही हम एंटर करेंगे तो एक बहुत बड़ा सा म्यूरल, अ, खूबसूरत सा म्यूरल है जिसमें धनुष बाण दिखाया गया है। वो एक तरह से दर्शाता है कि पुरुषार्थ कितना आवश्यक है असत्य पे विजय पाने के लिए। ठीक है, सत्य पे असत्य की विजय तो होती है, लेकिन उसके लिए पुरुषार्थ करना हमारा धर्म है और वो ही हमें श्री राम सिखा के गए हैं और वो हमने दर्शाने की कोशिश की है।
इसी क्रम में एयरपोर्ट के अराइवल और डिपार्चर लाउंज में सात स्तंभ स्थापित किए गए हैं। ये स्तंभ वाल्मीकि रामायण के सात कांड का प्रतिबिंब हैं। एयरपोर्ट आने वालों को इन स्तंभों के डिजाइन में रामायण के दर्शन की झलक नजर आएगी।
या तो अराइवल लाउंज पे या फिर डिपार्चर लाउंज पर जब आप देखेंगे तो सात स्तंभ हैं और काफी मैसिव हैं, काफी, अ, बड़े हैं और वो सबसे पहले, अ, दिखते हैं। तो वो हमारी वाल्मीकि रामायण के सात, अ, कांड हैं उनको दर्शाते हैं, सात स्तंभ, और उन पे अलग-अलग खंडिक, अ, पट्टिकाएं हैं। जो पट्टिकाएं हैं उसमें, अ, एक तो, अ, खंडिका पट्टिका और एक दैविक पट्टिका, जो कि एक दिखाती है दैविक प्रतिभाएं जो कि संसार में है। जब श्री राम ने जन्म लिया उस समय जब धर्म का, अ, सर, अ, सर्वोच्च स्थान, सर्वोच्च स्थान मिला और उस, उसके साथ में क्षणभंगुर संसार, वो हमारा खंडिका पट-, पट्टिका दिखाती है। तो दो तरह की पट्टिकाओं को अलग-अलग डिजाइन करके हमने उस स्तंभ पे दिखाया। उसके अलावा द्वारपाल पट्टिका है, अ, कमल दल पट्टिका है। तो ये अलग-अलग, अ, जो हमारी रामायण की फिलॉसफी है उसको दर्शाती है, उसके दर्शन को दर्शाती है।
यानी अयोध्या का ये एयरपोर्ट देश दुनिया के बाकी एयरपोर्ट से बिल्कुल जुदा होगा। इसे देखकर ऐसा एहसास होगा जैसे राम मंदिर में प्रवेश किया हो। आर्किटेक्ट टीम ने एयरपोर्ट की बनावट और डिजाइन में राम मंदिर के अक्स को हर जगह उभारने की कोशिश की है। यहाँ तक कि एयरपोर्ट की दीवारों पर मधुबनी पेंटिंग के जरिए राम कथा के प्रसंगों को भी दर्शाया गया है।
मधुबनी पेंटिंग इतनी सुंदर हमारी पुरानी फोक आर्ट है, उसमें राम विवाह दिखा है, राम दरबार एक बहुत खूबसूरत बना है, थ्री फ्लोर ऊंचा, जिसमें हनुमान जी के साथ राम सीता लक्ष्मण दिखाई दे रहे हैं और और मुनिजन दिखाई दे रहे हैं।
यानी जल्द ही राम भक्तों को अयोध्या पहुंचने के लिए हवाई मार्ग का विकल्प भी मिल जाएगा। ये भक्तों के लिए न केवल राम नगरी की यात्रा को आसान करेगा, बल्कि अयोध्या में पर्यटन को भी बढ़ावा देगा। अयोध्या से शिल्पी सेन के साथ bureau report, good news today.